SWAGATAM दोस्तों। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे मेष लगन की कुंडली में जब moon यानी कि चंद्रमा दूसरे स्थान पर बैठता है तो किस तरह के फल या परिणाम देता है। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, मेष लगन की कुंडली में moon चौथे स्थान का मालिक होता है और अब चौथे स्थान का मालिक दूसरे स्थान पर आके बैठ गया है Taurus राशि में। तो दोस्तों हमें ये समझना ज़रूरी है कि चौथा स्थान क्या फल देता है, दूसरा स्थान क्या फल देता है और moon क्या फल देता है। इसके बेस पे हम समझेंगे आगे कि जब moon मेष लगन की कुंडली में दूसरे स्थान पे बैठता है तो किस तरह के फल या परिणाम देगा। बट दोस्तों उससे पहले हम समझते हैं कि चौथा स्थान क्या है और क्या फल देता है, moon क्या फल देता है और दूसरा स्थान क्या फल देता है। दोस्तों moon represent करता है हमारी एक्सप्रेशन ऑफ फीलिंग को, हम किस तरह से अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, हमारे इमोशंस को, हम कितने इमोशनल्स हैं, कितने भावुक हैं, हम किस सिचुएशन में कैसे रिएक्ट करते हैं, ये moon करता है रिप्रेजेंट। Moon हमारे माइंड का कारक है, यानी कि दिमाग का। साथ ही moon हमारे इमोशंस को कंट्रोल करता है, इसीलिए moon का कुंडली में स्ट्रांग होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपकी कुंडली में moon स्ट्रांग है तो आपका माइंड स्टेबल होगा और उससे आप जो लाइफ में डिसीजन लेंगे वो सही लेंगे। अगर moon थोड़ा भी ऊपर नीचे यानी स्ट्रांग नहीं है तो जो आदमी लाइफ में डिसीजन लेता है वो इमोशंस होके लेता है, तो समटाइम आप इमोशंस में आके रॉन्ग डिसीजन लेते हो या गलत डिसीजन लेते हो। साथ ही moon represent करता है हमारी माता को, यानी मदर को। तो हमारा अपनी माता से किस तरह का रिलेशन होगा, हमारी माता हमें कितना प्यार करेंगी या हमारे बीच में कोई गैप होगा, इस तरह की चीज़ों को भी moon represent करता है। तो moon माता का कारक है, इसीलिए moon का कुंडली में स्ट्रांग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। 2nd house represent करता है आपकी वाणी को, आपकी आवाज़ को, आप किस तरह से बात करते हो, किस तरह से बोलते हो, 2nd house represent करता है। 2nd house represent करता है आपकी फैमिली को, आपकी फैमिली लीनिएज को। 2nd house represent करता है आपके बेसिक एजुकेशन को। जब आप स्कूल में जाते हो, स्कूलिंग करते हो, उस तरह के जो एजुकेशन होते हैं हम 2nd house से देखते हैं। साथ ही हम 2nd house से देखते हैं कि आपकी सेविंग्स कैसी है, आपकी वेल्थ कैसी है, क्योंकि इनकम कमाना और उसमें से एक्सपेंसेस होते हैं और कुछ सेविंग होता है। जो सेविंग होती है हम 2nd house से चेक करते हैं और जो एक्सपेंसेस होते हैं हम ट्वेल्थ हाउस से चेक करते हैं। तो दोस्तों 2nd house का स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है अगर आपके लाइफ में वेल्थ, इनकम, सेविंग्स चाहिए तो। साथ ही दोस्तों हम 2nd house से देखते हैं कि आपकी वाणी कैसी है, आप क्या खाते हो, क्या पीते हो, आपके फूड हैबिट किस तरह की है, वो भी हम 2nd house से देखते हैं। वेज खाते हो, नॉन वेज खाते हो, ड्रिंक करते हो, ये सारी चीज़ें हम 2nd house से देखते हैं। दोस्तों वहीं चौथा स्थान रिप्रेजेंट करता है आपके घर को।
आपके होम को, चौथा स्थान रिप्रेजेंट करता है आपके हैप्पीनेस को। आप किसी भी जगह पर रहे, कैसे भी रहें, लेकिन आपको जो सुख शांति मिलता है वो घर पे आके मिलता है। तो चौथा स्थान हमारे कुंडली में बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग हाउस होता है और इसका अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप कितने भी पैसे आपके पास हो लेकिन घर में अगर सुकून नहीं है तो आपके लाइफ में सुकून नहीं होता। इसीलिए चौथा स्थान बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही चौथा स्थान रिप्रेजेंट करता है आपके पास कितना असेट्स है, प्रॉपर्टीज़ है, कार है, व्हीकल्स है, कंफर्ट है, ये सारी चीज़ें हम चौथे स्थान से देखते हैं। साथ ही चौथा स्थान रिप्रेजेंट करता है हमारी माता को। तो माता से हमारा किस तरह का व्यवहार है, वो किस तरह से बिहेव करती हैं, उनकी आयु कितनी है, ये सारी चीज़ें हम चौथे स्थान से देखते हैं। मेष लगन की कुंडली में तो जब moon चौथे स्थान का मालिक होके दूसरे स्थान पर बैठता है, यानी कि Taurus साइन में बैठता है, तो दोस्तों ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन है और moon के लिए एक अच्छी पोजीशन है मेष लगन में, क्योंकि चौथे स्थान का मालिक यानी डिज़ायर, हैप्पीनेस का मालिक अब दूसरे स्थान पर आके बैठ गया, यानी कि money, वेल्थ में आके बैठ गया है। और ऊपर से दोस्तों दूसरे स्थान में यानी कि Taurus राशि में moon उच्च का होता है, एक्सल्टेड होता है। तो ये एक बहुत अच्छी पोजीशन है मेष लगन वालों के लिए। साथ ही दोस्तों ऐसे जातक बहुत ज़्यादा smart होते हैं, Cunning होते हैं और इन्हें पता होता है कि पैसे किस तरह से कमाना है, क्योंकि moon अगर आपका स्ट्रांग है तो आपका माइंड स्ट्रांग है और माइंड स्ट्रांग होता है तो आदमी को पता होता है कि किस डायरेक्शन में किस तरह से अपना माइंड यूज़ करके पैसे कमाना है और उसकी जो लाइफस्टाइल होती है काफ़ी स्टेबल होती है। तो ऐसे जातक बाय डिफ़ॉल्ट वेल्थ के हाउस में बैठे हैं और इसके वजह से इनकी जो हैप्पीनेस है, जो लग्जरी कार्स, डिज़ायर, होम, ये सारी विशेष जो है चौथे हाउस की, वो उनकी आसानी से पूरी हो जाती है, क्योंकि इनकी फैमिली जो रहेगी बाय डिफ़ॉल्ट रिच होगी या एक स्टेबल फैमिली बैकग्राउंड से आते हैं। और चौथे स्थान का मालिक का उच्च होना यानी कि आपके लाइफ में हैप्पीनेस है, आपके लाइफ में कन्वीनियंस है, इस तरह की सारी जो चीज़ें होती हैं जो आपको एक लग्जरियस लाइफ देती है वो आपको मिल जाती है या आप अर्न कर लेते हैं बहुत आसानी से। तो जब मेष लगन की कुंडली में moon चौथे स्थान का मालिक होकर दूसरे स्थान पर बैठता है और दूसरा स्थान का जो साइन है वो Taurus है और उसका जो लॉर्ड साइन है वो है वीनस, यानी लग्जरीज का, डिज़ायर का साइन। और moon भी एक तरह से यंग प्लैनेट है, उसे भी लग्जरी और डिज़ायर पसंद होता है। और जब moon दूसरे स्थान पर आके बैठता है तो ऐसे जातक बाय डिफ़ॉल्ट बहुत फॉन्ड होते हैं ज्वेलरीज़ के, डायमंड्स के, जेम स्टोन्स के। तो ये लोग को बहुत पसंद होता है कि ज्वेलरीज, डायमंड एंड आप कह सकते हैं कि ये लोग लग्जरियस जो होती हैं ऑर्नामेंट्स को बाय करना, उसे रखना, कलेक्ट करना बहुत पसंद करते हैं। और दोस्तों इसके लिए पैसे चाहिए होते हैं और, और इनकी जो पोजीशन होती है काफ़ी अच्छी होती है, they can earn lots of money और इसके वजह से वो अपनी डिज़ायर को, इच्छा को आसानी से पूरा करते हैं। दोस्तों जब moon मेष लगन की कुंडली में दूसरे स्थान पर बैठता है तो दोस्तों दूसरे स्थान का जो साइन है वो Taurus साइन है और Taurus represent करता है वीनस को। और दोस्तों जब moon जब 2nd house में आके बैठता है तो ऐसे जातक के बहुत सारे लव अफेयर्स होते हैं या रिलेशनशिप होते हैं, आप कह सकते हैं, अगर उन पर जुपिटर की दृष्टि नहीं है तो, क्योंकि वीनस रिप्रेजेंट करता है लव और रोमांस को, और moon भी रिप्रेजेंट करता है चार्म को, यंग चीज़ों को। तो दोस्तों जब moon और वीनस का कॉम्बिनेशन आता है तो ऐसे जातक काफ़ी फ्लर्टी होते हैं, smart होते हैं और ये लोग काफ़ी डायनेमिक पर्सनालिटी होती है इनकी, और इसकी वजह से इनके बहुत सारे लव अफेयर्स होते हैं, बहुत सारे इनके लव रिलेशनशिप होते हैं, या आप कह सकते हैं काफ़ी फ्लर्टी पर्सन होते हैं, बहुत सारे हैंगअप्स करना पसंद होता है इनको। तो एक तरह से देखा जाए तो दोस्तों इनके काफ़ी फ्लर्टी पर्सनालिटी होती है, या आप कह सकते हैं कि ये काफ़ी जल्दी जल्दी अपने पार्टनर को चेंज कर सकते हैं या करते होंगे। दोस्तों जैसा कि मैंने कहा कि moon की पोजीशन दूसरे स्थान में मेष लगन के लिए बहुत अच्छी होती है, उच्च की होती है। तो ऐसे जातक की जो फैमिली होती है या तो काफ़ी रिच होती है, या शादी के बाद ये लोग की जो फैमिली होती है वो उन्हें काफ़ी रिच फैमिली मिलती है। तो आप कह सकते हैं कि इनकी जो शादी होती है एक हायर स्टेटस में, हायर समाज में शादी होती है, हायर फैमिली में शादी होती है। तो उसके लिए दोस्तों या तो आपकी फैमिली पहले से रिच होगी या आपका जो पार्टनर होगा वो काफ़ी रिच होगा, और उसके वजह से आपकी जो स्टेटस होती है पोस्ट मैरिज बढ़ जाती है। दोस्तों moon का 2nd house में बैठना मेष लगन के लिए एक तरह का राजयोग है, और ये moon जब उच्च का बैठा होता है तो अच्छी डिग्री में होता है, तो इनके पास वेल्थ की कमी नहीं होती है, पैसे की कमी नहीं होती है, ऑर्नामेंट्स की कमी नहीं होती है, इनकी जो कन्वीनियंस लाइफस्टाइल बहुत अच्छी होती है। और दोस्तों उसका रीज़न ये होता है कि मेष लगन में moon चौथे स्थान का मालिक है और चौथे स्थान का मालिक दूसरे स्थान पर आके बैठ गया है, यानी कि फैमिली साइन में, वेल्थ में, सेविंग्स में। तो दोस्तों इनका जो कार, कन्वीनियंस, होम या तो उनके पास पहले से होगा या बाद में ये लोग पैसे कमा के आराम से, आसानी से सारी चीज़ें को सारी चीज़ों को भोग करते हैं। आप कह सकते हैं कि इनको ऑल एस्पेक्ट ऑफ लाइफ जो लग्जरी होता है ये एंजॉय करते हैं। दोस्तों साथ में ये भी ऑब्जर्व किया गया है कि moon represent करता है ऑर्नामेंट्स को और लग्जरियस चीज़ों को। तो दोस्तों ये देखा गया है कि ऐसे जाता या तो उनकी फैमिली बिजनेस डायमंड की होगी या ऑर्नामेंट्स की बिजनेस होगी, गोल्ड्स की बिजनेस होगी, या तो ये लोग गोल्ड्स में, डायमंड्स में या मर्चेंट टाइप के बिजनेस करते हैं जहाँ पे they deal with the luxury luxury चीज़ों में डील करते हैं, या इनके पास रेस्टोरेंट होगा या ऐसी चीज़ें होगी जो काफ़ी लग्जरियस टाइप के बिजनेस होते हैं, उन्हें करना पसंद होता है या वो उस चीज़ के बिजनेस करते हैं। दोस्तों moon represent करता है आपकी माता को। तो दोस्तों जब moon मेष लगन में दूसरे स्थान पर आके बैठता है तो इनकी माता फाइनेंस के मामले में, सेविंग्स के मामले में काफ़ी एक्सपर्ट होती हैं। इन्हें पता होता है पैसे कैसे सेव करते हैं। आप कह सकते हैं इनकी माता या तो फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रांग होती हैं या इनको ये किसी बिजनेस में होंगी तो भी वो फाइनेंस के बिजनेस में होंगी, या और ये घर के अंदर भी अपने फैमिली के अंदर भी एक स्ट्रांग पर्सन होती हैं जो जिन्हें पता होता है कि पैसे कहाँ सेव करना है, कैसे सेव करना है, बाद में उसको कैसे यूटिलाइज़ करना है। दोस्तों, जब मून दूसरे स्थान पर बैठता है मेष लगन के लिए तो उसकी सातवीं दृष्टि आठवें स्थान पर पड़ती है और आठवां स्थान रिप्रेजेंट करता है सडन अप एंड डाउन्स को, लाइफ के आप कह सकते हैं कि स्पैन को, एज को रिप्रेजेंट करता है और आपके इन लॉज को भी एट्थ हाउस रिप्रेजेंट करता है। तो दोस्तों, ऐसे देखा गया है मेष लगन वालों के लिए जब मून एग्जल्टेड होके दूसरे स्थान पर बैठता है तो ऐसे जातक के जो इन लॉज होते हैं वो या तो काफ़ी रिच होते हैं या इन्हें कभी भी लाइफ में कोई भी स्टेटस या वेल्थ की ज़रूरत पड़ती है तो इनको अपने इन लॉज से काफ़ी बेनिफिट या हेल्प मिल जाती है। ये था मेरा analysis moon in second house for तो मेष लगना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए।